अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Ishak Bilagi for gk। तो हम आज की क्लास में एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Political science। Political science का जो बेसिक चीज़ है उसको देखेंगे। तो Political science ये वर्ड आया कहाँ से, ये वर्ड को स्टार्ट किसने किया उसको हम देखेंगे। तो अगर हम हमारे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकॉन क्लिक करें ताकि हमारे वीडियोज की सूचना आप तक पहुंच सके। चलिए हम स्टार्ट करते हैं Political science को। ये Political science करने का जो वर्ड है, ये जो सियासी जो साइंस है, ये Political science स्टार्ट होता है ग्रीक के लोगों से। ग्रीक, हर चीज ग्रीक के लोगों से क्यों स्टार्ट होती है? क्योंकि उन्होंने इल्म का दामन थामा था। तो इल्म का दामन थामने वाला वो कभी इंसल्ट नहीं हो पाता। तो अरबस्तान के भी कुछ लोग या तुर्की के कुछ लोग भी पहले इल्म का दामन बहुत सारा थामे थे और उस टाइम में पूरे दुनिया को रूल करे थे। तो हम आज भी कल क्या कर रहे हैं, इल्म का दामन छोड़ रहे हैं, तो हम भी तो थोड़ी तकलीफ में आने वाले जरूर हैं, ठीक है। तो ग्रीक ने इसको स्टार्ट किया था। उसके साथ साथ इजिप्टियंस हैं, उसके बाद में पर्शियंस हैं और इंडियंस हैं, उसके बाद में चाइनीज लोग हैं। ये सब लोग Political science को स्टार्ट तो किया लेकिन उसको अच्छी तरह से पढ़ नहीं पाए और उसको अच्छी तरह से देख नहीं पाए, उसको अच्छी तरह चला नहीं पाए। तो they also started the political system but they are failed to develop political system. Political system की नशोनुमा करने के लिए लोग एक फेल हो गए। तो इसीलिए इसका फिर एक बार सिस्टमेटिकली पॉलिटिकली Political science को पढ़ने का जो श्रेय है, Political science को पढ़ने का जो तरीका है वो किसने दिया? ग्रीक्स ने ही दिया। ग्रीक्स ने ही क्यों दिया? क्योंकि उनके पास ग्रेट फिलोसोफर्स थे, उनके पास फलसफा लोग थे। तो उन तीन फलसफा लोगों के अंदर पहले सोक्रेटिस आते, प्लेटो आते और अरिस्टोटल। ये चीज याद रखो, सोक्रेटिस का जो शागिर्द है वो प्लेटो है, प्लेटो का शागिर्द अरिस्टोटल है और अरिस्टोटल का शागिर्द क्या है? अलेक्जेंडर है। तो अलेक्जेंडर स्कॉलर नहीं था इसीलिए मैं यहाँ पे नहीं लिखा, लेकिन फिर भी याद रखो अलेक्जेंडर का टीचर कौन था? अरिस्टोटल। अरिस्टोटल का टीचर कौन था? प्लेटो। प्लेटो का टीचर कौन था? सोक्रेटिस। तो यहाँ पे सिटी स्टेट्स के बारे में पहली बार ग्रीक के अंदर बताने वाला इंसान कौन था? सिटी स्टेट्स, ठीक है, आ, रियासती, सॉरी हमें क्या बोलते हैं उसे, शहरी रियासत करने का नाम इस्तेमाल करते हैं। तो उसके बारे में पहली बार कौन बात करते हैं? प्लेटो। तो प्लेटो की एक बुक है दी रिपब्लिक। कौन सी बुक है? दी रिपब्लिक। तो ये दी रिपब्लिक कहने की बुक लिखते हुए प्लेटो क्या करता है और कॉन्सेप्ट देते हैं कौन सा? सिटी स्टेट्स के बारे में। उसके बाद में Political science को बहुत आगे तक पहुंचाने के लिए एक इंसान चला आता तो जिसका नाम है अरिस्टोटल। तो अरिस्टोटल की एक बुक है, कौन सी बुक है? पॉलिटिक्स। तो ये बुक है पॉलिटिक्स कहने की बुक है, ये बुक के थ्रू उन्होंने बहुत सारे कॉन्ट्रीब्यूशंस दे दिए। क्या देते हैं इसके अंदर, किस तरह से Political science को पढ़ा जाएगा, तो Political science के अंदर गवर्नमेंट आती है क्या नहीं है, Political science के अंदर कौन सी सी चीज है, Political science का ओरिजिन क्या है, ये कहाँ से पैदा हुए, ये किस तरह से डेवलप होगी, ये सब कॉन्सेप्ट कौन दिए? अरिस्टोटल दिए अपनी बुक के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर। तो ये सारे कॉन्सेप्ट दिए बोल को अरिस्टोटल को क्या बोलते हैं हमें? Father of the Political science पुकार दो, बाबा आदम, सियासी साइंस का बाबा आदम कहा जाता है किसको? अरिस्टोटल को। क्यों सर अरिस्टोटल को ही क्यों? क्योंकि इसने किस तरह से Political science आया, किस तरह से, अ, पॉलिटिक्स का साइंस डेवलप हुआ, किस तरह से इन्हें, इसने ये भी याद रखो, इसने 152 कॉन्स्टिट्यूशन को, सिटी स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशन को, शहरी रियासतों के कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ के एक कॉन्स्टिट्यूशन की बुक बनाई थी जिसका नाम था पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स के अंदर इन्हें बहुत सारा एक्सप्लेनेशन दे दो। अभी इतना सारा पढ़ लिए Political science के लिए, तो हमारे पास भी नजर रखो ना, कौन है हमारे पास? तो हमारे पास Political science स्टार्ट होता है कौटिल्य से। तो कौटिल्य क्या करते? कौटिल्य एक बुक लिखते हैं। कौटिल्य की एक बुक का नाम क्या है? कौटिल्य की बुक का नाम क्या है? अर्थशास्त्र। कौन सा शास्त्र है? अर्थशास्त्र। तो तुम सोचो मत ये अर्थशास्त्र की बुक है। अर्थशास्त्र बोले तो क्या? इकोनॉमिक्स। इसके अंदर सिर्फ इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट थोड़े हैं, सबसे ज्यादा कॉन्सेप्ट किसके हैं? पॉलिटिक्स के। किसके कॉन्सेप्ट हैं? पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स के बारे में, सियासियत के बारे में ज्यादा बताते कौन? कौटिल्य। तो कौटिल्य सियासत के बारे में ऐसा क्या बताते हो बुक के अंदर? राजा किस तरह होना चाहिए, मंत्री किस तरह होना चाहिए, राजा के क्या कौ-, अ, फर्ज हैं, राजा के क्या ड्यूटी है, मंत्री के क्या ड्यूटी है, किस, किस तरह से इन्हें स्ट्रांग रहना चाहिए, ये सब चीजें क्या है कौटिल्य बताते हैं अपनी बुक अर्थशास्त्र के अंदर। तो अर्थशास्त्र एक इकोनॉमिक बुक तो है, हम मानते हैं, लेकिन उसमें सबसे ज्यादा क्या भरा हुआ है? पॉलिटिक्स भरा हुआ है, सबसे ज्यादा पॉलिटिक्स भरा हुआ है। तो चाणक्य को बहुत सारे नामों से भी हमें जानते, तो चाणक्य को कौन से नाम से जानते हैं? कौन सा है? कौटिल्य को, जिसे हमें कौटिल्य बोलते हैं उसे चाणक्य भी बोलते हैं। कौन बोल रहा है? चाणक्य। चाणक्य के साथ विष्णुगुप्ता, कौन सा? विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। तो विष्णुगुप्त के साथ साथ कौन सा है? द्राविड़ाचार्य है, द्राविड़ाचार्य भी बोलते हैं, वात्सायन के नाम से भी बोलते हैं। ऐसा बेहतरीन इंसान किसके दरबार में था सर? ये दरबार में था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। किसके दरबार में था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। कौन है? चाणक्य या कौटिल्य? कौटिल्य चंद्रगुप्त दरबार, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था। अब चाणक्य कौटिल्य चंद्रगुप्त के दरबार में था, इसके अलग-अलग नाम देख लिए। इन्हें जो बुक लिखा था अर्थशास्त्र, ये कौन सी लैंग्वेज में थी? ये संस्कृत में थी, ये संस्कृत लैंग्वेज में थी, जिसमें 18 टॉपिक्स थे और 6000 से भी ज्यादा श्लोक्स थे। 18 टॉपिक्स और 18 चैप्टर्स एंड 6000 से भी ज्यादा क्या थे?
हाँ, और ये लिखी किसके ऊपर गई थी? पाल्म लीफ के ऊपर। पाल्म लीफ कौन से पत्ते के ऊपर? पाल्म लीफ के ऊपर ये लिखी गई थी, पत्ते के ऊपर लिखी गई थी। ये गुम भी गई थी, ये मिलती भी नहीं थी। तो बाद में मैसूरू ओरिएंटल लाइब्रेरी, कौन सी? मैसूरू ओरिएंटल लाइब्रेरी, कौन से लाइब्रेरी है? मैसूर ओरिएंटल लाइब्रेरी की एक लाइब्रेरियन है जिनका, जिनका नाम है डॉक्टर श्यामा शास्त्री। कौन थे? श्यामा शास्त्री। तो डॉक्टर श्यामा शास्त्री ने क्या किया, मैसूरू ओरिएंटल लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन थे, उन्होंने इस बुक को खोज के निकाला, इस बुक को बहुत अच्छी तरह से बाहर निकाला। और वो बाहर कब निकाला? 1902 के अंदर। ठीक है, कुछ बुक के अंदर 1902 दिया है, कुछ बुक के अंदर 1905 दिया है, दोनों भी डेट याद रख लो। 1902 या 1905 में इन्होंने क्या करती हैं, बुक को खींच के निकालती। कहाँ थी? जमीन में दसी हुई थी, उसको बाहर निकाल। उसको बाहर निकालने के बाद में पढ़ने के लिए टाइम लगेगा, तो पढ़ के क्या करते हैं, उसे 1909 के अंदर पब्लिश करता हूँ, बुक बना के उसे बाहर निकाल डालते हैं। तो 1915 में उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन स्टार्ट होता, किसका? कौटिल्य के अर्थशास्त्र बुक। सर ऐसा क्या तो था कौटिल्य की बुक में जो बार बार ट्रांसलेट कर रहे हैं, बार बार नया नया कॉन्सेप्ट देख रहे हैं? तो याद रखो, कौटिल्य की जो अर्थशास्त्र की बुक थी, वो अर्थशास्त्र की बुक के अंदर दो बहुत भारी थेरीज थे। कौन से दो थेरीज थे? एक थेरी थी सप्तांग थेरी, सप्तांग, और दूसरी थी मंडल थेरी। तो मंडल थेरी बोले तो क्या, मिनिस्टर्स को किस तरह रहना है क्या है। सप्तांग बोले तो एक जो सल्तनत है वो सल्तनत किस तरह से मजबूत हो सकती है, उसके अंदर सात अंग होना चाहिए, सात ऑर्गन्स होना चाहिए, सप्त प्लस अंग, सप्तांग। पहला अंग कौन सा था? पहला अंग था किंग। किंग को संस्कृत में क्या बोलते थे? राजन या राजा, राजा या राजन बोलते थे, किंग। दूसरा नंबर था मंत्रीन। कौन था? मंत्री, मंत्रिन या मंत्री बोलो, मंत्रिन बोलो या मंडल बोलो। जैसे मैं इंग्लिश का ट्रांसलेट क्या देते, मिनिस्टर्स या मिनिस्टर करने का वर्ड इस्तेमाल कर। थर्ड नंबर पे आता है प्रदेश। कौन सा देश? प्रदेश बोले तो घर आजा परदेशी तेरा देश बोला, वो वाला नहीं, प्रदेश बोले तो प्लेस, लोकेशन। उसकी लोकेशन कैसी है वो भी डिपेंड करती है, उन्हें अच्छा है या नहीं बुरा है बोलने के लिए, ठीक है। उसके बाद में फोर्थ नंबर पे आते कौन सा? ट्रेजरी। ट्रेजरी, तो ट्रेजरी को हमें क्या बोलते हैं संस्कृत के अंदर? कोशा, कोशा, कोश, ट्रेजरी, पैसा होना चाहिए, भर भर के पैसा होना चाहिए वो राजा के पास, तभी तो उन्होंने सक्सेसफुल होते। फिफ्थ नंबर पे कौन था? फिफ्थ नंबर पे था दुर्ग।
कौन था? दुर्ग। दुर्ग न में, दुर्ग न में, दुर्ग। दुर्ग का मीनिंग क्या है? फोर्ट, किला, मजबूत रहना किला। किला मजबूत रहे तो सब कुछ मजबूत रहे। नेक्स्ट सिक्स्थ नंबर पे आते सैन्य। कौन सा है? सैन्य। तो सैन्य, सैन्य को क्या बोलते हैं? मैं आर्मी या सोल्जर करने के वर्ड इस्तेमाल करते। लास्ट में से सेवंथ वन मित्र। कौन सत्र? मित्र। मित्र बोले तो क्या? दोस्त। दोस्त होना चाहिए आसपास, दुश्मनी दुश्मन नहीं बढ़े ना। तो तुम, ये तो बात पक्की है कि तुम्हारी जो क्वालिटी है उस क्वालिटी को पहचानने के लिए तुम्हारे आसपास के दुश्मन देख के पहचानते, ये बात सही है। लेकिन हाँ, उतने भी दुश्मन नहीं होना चाहिए, कुछ दोस्त भी होना चाहिए, क्योंकि तुम जब तकलीफ में होंगे दोस्त बचाएंगे। तो इसीलिए तो शेर मैसूर टीपू सुल्तान ने कहा था, तुम मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, दुश्मनों के दुश्मनों से लड़ने की ताकत मेरे पास है। ऐसे दोस्त भी रहते, उन दोस्तों को पटकाने के लिए दोस्त भी होना चाहिए। तो इस तरह से क्या है, कौटिल्य का काम कंप्लीट होते, इस कौटिल्य बता दो। तो सभी सर बस समझ में आया पॉलिटिक्स करने का जो वर्ड है, वर्ड का मीनिंग क्या है? ये जो पॉलिटिक्स वर्ड है, ये पॉलिटिक्स वर्ड ग्रीक वर्ड के पॉलिस से लिया गया है। कौन सा वर्ड है? ग्रीक वर्ड पोलिस। पोलिस बोले तो क्या? सिटी स्टेट है। कौन सा स्टेट है? सिटी स्टेट है। सिटी स्टेट, शहरी रियासत करने का वर्ड इस्तेमाल कर दो। सर इतना है, Political science को इतनी इंपॉर्टेंस थी उसके टाइम में, सिटी स्टेट्स के बारे में पढ़ते थे, राजा के बारे में बोलता था, मिनिस्टर के बारे में बोलता था। अब भी Political science के तो बोले तो क्या, अभी Political science का मीनिंग चेंज है। क्या चेंज है? Political science बोले तो स्टेट एंड गवर्नमेंट आ जाते हैं अब, जिसके अंदर फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, प्राइम मिनिस्टर है, मिनिस्टर है, हेल्थ मिनिस्टर, ये सब लोग उसमें आ जाते हैं। वोट करना ये भी एक क्या है अब, हाँ ये भी एक पॉलिटिक्स है। गटर खोदना, गटर मोचना, ये भी एक पॉलिटिक्स है। स्टडी करना भी एक पॉलिटिक्स है। तुम स्टडी करेंगे तभी तो अच्छा सा एक पॉलिटिक्स बनेंगे, तो स्टडी करना भी एक पॉलिटिक्स है। हर चीज ए इंपॉर्टेंस हमें देखती है किसकी, Political science की। आजकल Political science का जो तौसी है, जो एक्सपांड है, वो ज्यादा है। हर चीज में पॉलिटिक्स है, हर चीज में पॉलिटिक्स है। बिजनेस के अंदर पॉलिटिक्स, मार्केट के अंदर पॉलिटिक्स, हर चीज में पॉलिटिक्स घुसा हुआ है। रेट भी फिक्स होता है पॉलिटिक्स के ऊपर। समझ में आ रहा है? ये सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे नजर आ दो। अब रही बात सर, ये सारे समझ में आया, गवर्नमेंट बनी, स्टेट बनी, तो गवर्नमेंट तो कितने टाइप की है हमारे पास? हमना को देखिए मालूम है डेमोक्रेसी, तो आओ जरा देखिए आओ कितने टाइप की गवर्नमेंट। देखो पहले डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी कहने का वर्ड है, ग्रीक का वर्ड है, डेमोक्रेटिया कहने के वर्ड से आते। कौन से वर्ड से आते? ग्रीक का वर्ड है डेमोक्रेटिया, जिसका मीनिंग क्या है? रूल ऑफ पीपल, लोगों की हुकूमत। किसकी हुकूमत है?
पब्लिक की हुकूमत कहते वाह। तो पब्लिक की हुकूमत डेमोक्रेसी को पुकारते मैं डेमोक्रेटिया करने का वर्ड है। तो ऐसा देखो क्या करते लास्ट में अमेरिका का यूएसए का क्या एक प्रेसिडेंट है, वो यूएसए प्रेसिडेंट क्या बोलते डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का तो बहुत आसान है जी, अवाम से अवाम के लिए और अवाम तक, यही तो है डेमोक्रेसी। समझ में आ रहा है? By the people, for the people and to the people. अवाम से अवाम के लिए और अवाम तक, चलो उनके लिए ही है गवर्नमेंट, उसको ही हमें क्या बोलते हैं डेमोक्रेसी। कौन बोले? अब्राहम लिंकन साहब बोलते हैं। तो डेमोक्रेसी का वर्ड का मीनिंग भी वही है ना। अभी चलो कितने टाइप की गवर्नमेंट है सर पूरे दुनिया में? पहले थी कितने टाइप, अभी कितने? एक था मोनार्की सिस्टम। मोनार्की सिस्टम बोले तो बाप दादाओं से भी राजा ही राजा बनते चला जाएगा, उन्होंने ही रूल करना है। जैसा कि सऊदी अरेबिया है, कतार है, कुवैत है, अरब कंट्रीज जितने भी हैं वहां पे मोनार्की सिस्टम है। कौन सा सिस्टम है? मोनार्की। बाप दादा बेटा बच्चे इनोज बनते जाना, बाकी वाले का हक नहीं है, तो उसे बोलते हैं हमें मोनार्की। कुछ हद तक ठीक ठाक भी है अरबस्तान के लिए। इंडिया में मोनार्की रहत नहीं चलता कि हाँ अलग ही है, अपने आप को किंग जॉन उन समझने की कोशिश भी कर सकते, इसीलिए मोनार्की हमारे पास नहीं है, हम डेमोक्रेटिक लोग हैं। उसके बाद में आते डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप बोले तो मैं बोले सोच होना, अबे रात भर मुझे मुर्गी होना तो होना, सुबह में मुर्गी बैन के तो बैन, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? तो गवर्नमेंट जो बोलेगी, इस, इस टाइप की गवर्नमेंट रहती है, शाम में एक कानून लगे तो सुबह में एक नया कानून आ सकता। डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं है। अगर तुम कोई कानून लगाती हो तो उसका एक प्रोसीजर है। क्या है? पहले उसको कानून को बनाना, लोकसभा में पास करना, राज्यसभा में पास करना, प्रेसिडेंट की सिग्नेचर होना, तब जाके वो बिल क्या होगा, एक्ट बनेगा। एक प्रोसीजर है, उतना प्रोसीजर करने के लिए मिनिमम दो महीने तो लगना पड़ता। यहाँ रोज एक कानून चेंज कर सकते हैं। क्यों? एक डिक्टेटरशिप है, मैं बोले सो सही है, बहुत दूर न को जाओ, हमारे पास भी वो दिन आने की पोजीशन में है नजदीक, ठीक है, डिक्टेटरशिप। अब ये थी कहां सर कर बोलेगा तो इटली के अंदर पहले थी, अभी नहीं है, पहले थी। तो इटली में ऐसा कौन सा डिक्टेटर था सर? Mussolini, Benito Mussolini. जापान में थी पहले, जापान भी क्या था? डिक्टेटरशिप था। कौन है? अकिहिटो करने वाला इंसान। अब एक मेन इंपॉर्टेंट को छोड़ी तो हमें कौन है? जर्मनी। जर्मनी के अंदर पहले डिक्टेटरशिप थी, अब तो डेमोक्रेसी है वहां पे, पहले डिक्टेटरशिप थी। कौन example? Adolf Hitler, dictatorship. Next military democracy. कौन सी डेमोक्रेसी? Military democracy. डेमोक्रेसी और एक वर्ड भी भूले समय, डेमोक्रेसी भी आना हो लास्ट में पढ़ेंगे उसे डेमोक्रेसी के लिए।
Military democracy, sir military democracy बोले तो कौन सी? पाकिस्तान के अंदर है मिलिट्री डेमोक्रेसी। मतलब तुम इलेक्शन करोगे उसके बावजूद भी मिलिट्री को ये पावर दिया जाएगा कि उनके ओर से कोई प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। जैसे इमरान खान को बने थे ना परसों, इमरान खान पब्लिक की ओर से नहीं बना था, मिलिट्री ओर से बना था। तो वहां पे मिलिट्री को एक अलग वैल्यू है हमारे पास, मिलिट्री को एक अलग वैल्यू है, लोगों को एक अलग वैल्यू है। लेकिन इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। बाबा साहेब अंबेडकर की दुआ, बाबा साहेब अंबेडकर का दिमाग है। क्या बोलते हैं Baba Saheb Ambedkar? One vote equals to one value. अमीरों का वोट बड़ा वैल्यू, गरीबों का नहीं। One vote equals to one value. उन्हें चपरासी इंसान भी क्यों रहता है, नहीं गरीब से गरीब इंसान क्यों रहता है, नहीं उसका भी वोट सेम है। अमीर अंबानी के घर में पैदा होने वाले का वोट भी सेम है, वो वैल्यू नहीं चेंज होगी। ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की ताकत। अंबेडकर बोले तो मामूली समझो, हाँ जबरदस्त सिद्धांत। तो मिलिट्री डेमोक्रेसी कहां पे थी? पाकिस्तान के अंदर। कहां पे था मिलिट्री डेमोक्रेसी? पाकिस्तान। अब कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट कहां है फिलहाल? चाइना के, चाइना के अंदर है, है कम्युनिस्ट गवर्नमेंट चाइना में। तो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट किसे बोलते हैं? मैं चाइना, एक ही कम्युनिटी के लोग रूल करेंगे, हम दूसरे नहीं करना है, एक ही कम्युनिटी के रूल करेंगे और उनका कानून भी ऐसा ही रहेगा। वहां पे क्या रहेगा कम्युनिस्ट गवर्नमेंट में? प्राइवेट प्रॉपर्टी कितनी भी बनाओ तुम ना कोई हिसाब नहीं है। हमारे पास है डेमोक्रेसी है, दूसरे दिन ईडी सीबी सीबीआई चले जाओ और जाके रेड मार के निकाल छोड़ दो, कहाँ है ला हमारा टैक्स हमारे पर दो, नहीं दिए तो नहीं चलेगा, ये हमारे इंडिया है साहब। तो इसीलिए तो डेमोक्रेसी बोल दो। ये कम्युनिस्ट गवर्नमेंट कंप्लीट हुए। अब रहा डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में सब कुछ पब्लिकली है, है कि नहीं? यहाँ पे वोट डालने वाला सिस्टम है, यहाँ पे हर एक को टैक्स है, हर चीज को है। ये हमें रोज इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें दो टाइप की डेमोक्रेसी आती है, एक डायरेक्ट डेमोक्रेसी और एक indirect democracy. Sir indirect democracy बोले तो क्या? इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी बोलेगा तो एक देश का प्रेसिडेंट, एक देश का सदर इनडायरेक्टली सेलेक्ट होता हो। अभी हमें है क्या नहीं, हमें प्रेसिडेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं, हमें किसे सेलेक्ट करती है? एमपी लोगों को सेलेक्ट करते हैं, एमएलए लोगों को सेलेक्ट करते हैं, वो लोग जाके किसे सेलेक्ट करते हैं? प्रेसिडेंट को। ये इनडायरेक्ट सिलेक्शन है। हमें सेलेक्ट करते हैं उनको भी इनडायरेक्ट कर दो, मतलब हमारे नेता लोग उनको सेलेक्ट कर दो, उसे बोलते हैं मैं इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो हमारे पास क्या क्या इंडिया में ऐसा सिस्टम है, कहाँ पे यूएसए में ऐसा सिस्टम है, डायरेक्ट हम प्रेसिडेंट को नहीं चूज कर सकते हैं, समझ में आ रहा है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहां पे है? ग्रीस के अंदर है, स्विट्जरलैंड के अंदर है डायरेक्ट डेमोक्रेसी। इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी तो पूरे दुनिया में इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी ज्यादा देशों में हम, तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी उतना थोड़े कम देशों में, जो डेवलप्ड नेशंस हैं वहां पे ज्यादा नजर आती डायरेक्ट डेमोक्रेसी।
समझ में आया? क्लियर हुआ कि नहीं? कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हुआ तो कमेंट करना ना बोलो। क्लियर है? क्लियर हुआ तो भी कमेंट करो, लेकिन पॉजिटिव थिंक। हाँ, उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, एक नए थिंक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।